Hello dear student, how are you. आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप दो महीने के अंदर किस तरीके से अपनी इंग्लिश का प्रिपरेशन कर सकते हैं, जिससे आप लोग दो महीने के अंदर अंदर इंग्लिश में 90% स्कोर कर सको। आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों ही स्ट्रीम के स्टूडेंट, मुझे पता है कि आप लोगों का अभी तक इंग्लिश में तैयारी नहीं हुआ और आप लोगों को इंग्लिश में जो है वो बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। इस वीडियो में मैं डिटेल्ड में जो तरीका, जो कॉन्सेप्ट आप लोगों को बताऊंगा, अगर आप उस तरीके से इंग्लिश का तैयारी करते हैं तो दो महीने के अंदर अंदर इंग्लिश का इतना अच्छा सा तैयारी हो जाएगा कि आप एग्जाम में 90% मार्क्स इंग्लिश में ला सकते हैं, वो भी बिना किसी मेहनत, बिना किसी झंझट के, इजी तरीके से आ जाएगा। बस आपको वीडियो को ध्यान से देखना है, जो जो टॉपिक, जो जो चीज हम समझाएं उन चीजों को नोट डाउन करके रखना है, जो जो और जैसे जैसे पढ़ने बोले आपको वैसे ही पढ़ना है। हो गया, टेंशन खत्म। इंग्लिश में आपका 90% आने से कोई भी नहीं रोक सकता है। वो स्टूडेंट जो अभी तक इंग्लिश में कुछ नहीं पढ़े हैं, ना तो इंग्लिश का कोई एक चैप्टर निकाले, ना कोई क्वेश्चन आंसर याद किए, ना कोई बुक निकाल के देखे, कुछ नहीं देखे, फर्क नहीं पड़ता है। हम जो चीज जैसे समझा रहे हैं वैसे आपको सारी चीजों को पढ़ के चलना है। और वैसे स्टूडेंट जिन लोगों का इंग्लिश का तैयारी हो गया वो भी मेरे चीजों को फॉलो करना, मैं जो बताऊंगा उसको फॉलो करना, ताकि उन लोगों का जो है और ज्यादा जो है अच्छे तरीके से तैयारी हो जाए। ठीक है, चलो अब एक एक करके हर चीज डिटेल में समझाते हैं। कॉपी पेन निकालो, नोट डाउन करो, जैसे तैयारी करने बोलेंगे इंग्लिश का वैसे करना, हम हैं, हम सब तैयारी करवा देंगे। चलो तो सबसे पहले इतना समझ लो कि इस बार इंग्लिश का पैटर्न किस तरीके से रहेगा। जैसा आप सबको पता चल गया है कि 2024 का एग्जाम पैटर्न बदल चुका है। अब जो है हम लोगों का अब जो है हम लोगों का ये जो ऑब्जेक्टिव होगा ये हम लोगों का होगा 30 मार्क्स का। इसके बाद ये जो सब्जेक्टिव होगा ये होगा 50 मार्क्स का, और कॉलेज के तरफ से प्रैक्टिकल मिलेगा 20 मार्क्स का। 30 और 50 80, 80 और 20 100। तो ये जो हम लोगों को 20 नंबर कॉलेज की तरफ से मिलेगा इसको तो छोड़ देंगे क्योंकि ये मेरे हाथ में नहीं है, कॉलेज के हाथ में है। हम लोग के हाथ में है कि किस तरीके से हम लोग भाई ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव 30 मार्क्स का और किस तरीके से सब्जेक्टिव का तैयारी करें। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये भी बोलेंगे कि ऑब्जेक्टिव का तैयारी करना तो इजी है, सब्जेक्टिव में दिक्कत है। लेकिन मैं अगर बताऊं ना तो सब्जेक्टिव में तैयारी करना ऑब्जेक्टिव से तैयारी करने से भी इजी है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, इंग्लिश का सब्जेक्टिव तैयारी करना ऑब्जेक्टिव से भी ज्यादा इजी है और ऑब्जेक्टिव से भी ज्यादा आसानी से तैयारी हो जाता है सब्जेक्टिव का। कैसे, हम बताते हैं। तो अब हम लोग सबसे पहले जानते हैं कि ये जो 30 मार्क्स का हम लोगों का ऑब्जेक्टिव है, हम लोग इसका तैयारी किस तरीके से करेंगे, फिर सब्जेक्टिव का बात करेंगे, हर एक चीज के बारे में एकदम डिटेल्ड में अच्छे से बताएंगे। अब बात करते हैं कि आखिरकार ऑब्जेक्टिव का तैयारी हम लोगों को क्या करना है, कैसे करना है और ऑब्जेक्टिव में किस टाइप के क्वेश्चंस हम लोगों को पूछेंगे। तो देखो, ऑब्जेक्टिव में पता चल चुका है कि 30 मार्क्स का हम लोगों को ऑब्जेक्टिव पूछेगा। हाँ सर, पता चल गया। अब क्वेश्चन का पैटर्न किस तरीके से रहेगा, सेट किस तरीके से होगा, तो ध्यान से समझना। सबसे पहला जो है ऑब्जेक्टिव में एडवांस राइटिंग स्किल का, एडवांस।
राइटिंग स्किल। ये जो हम लोगों का एडवांस राइटिंग स्किल्स टॉपिक है, यहां से हम लोगों को तीन से लेकर के सात क्वेश्चन पूछेगा, यानी कम से कम तीन और अधिक से अधिक सात क्वेश्चन पूछेगा। मान के चल लो ना, लगभग जो है वो सात क्वेश्चन पूछेगा। किससे? एडवांस राइटिंग स्किल से। बेसिकली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, एक ऑब्जेक्टिव रहेगा, उसका चार ऑप्शन रहेगा, आपको राइट आंसर लिखना है। अब ये जो एडवांस राइटिंग स्किल होगा सात नंबर का, इसमें रिपोर्ट, आर्टिकल, नोटिस, लेटर, ये चार चीजों से यहां से क्वेश्चन बन के आएगा। किससे किससे क्वेश्चन बन के आएगा? क्वेश्चन बन के आएगा आपका नोटिस, एमसीक्यूज रहेगा, ठीक है, नोटिस रहेगा, लेटर रहेगा, वही भाई लेटर टू एडिटर से रिलेटेड क्वेश्चन। इसके बाद रहेगा हम लोगों का आपका आर्टिकल, आर्टिकल, इसके बाद हम लोगों का रिपोर्ट। ये चार टॉपिक जो है हम लोगों का बनेगा एडवांस राइटिंग सेक्शन। इन चारों टॉपिक से आपको सात एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन जो है वो पूछा जाएगा, ठीक है, सात क्वेश्चन हो गया। इसके बाद एक पोयम रहेगा हम लोगों का एमसीक्यूज में। क्या रहेगा हम लोगों का? एक पोयम रहेगा, एक कोई पोयम का एक एक्सट्रैक्ट रहेगा, या बोल सकते हैं बीच का पोयम का एक पार्ट, या बोल सकते हैं एक पैराग्राफ रहेगा। उस पैराग्राफ से रिलेटेड हमको जो है वो तीन क्वेश्चंस पूछेगा। सात क्वेश्चन एडवांस राइटिंग स्किल से पूछेगा, एक पोयम रहेगा, उस पोयम से तीन क्वेश्चन हम लोगों को पूछेगा। जैसे ये पोयम के ऑथर कौन है, पोएट कौन है, इसके बाद इस पोयम का मीनिंग क्या है, इस टाइप का क्वेश्चन। दस हो गया। सात नंबर एडवांस राइटिंग स्किल से, तीन नंबर पोयम से पूछेगा, और तीस नंबर है ना, और ये जो हम लोगों का बीस मार्क्स है, ये बीस मार्क्स हम लोगों का पूछेगा बुक से। किससे पूछेगा? बुक से। अब ये चूंकि हम लोगों के पास, हम लोगों को पता है कि हम लोगों का दो बुक है, एक है हम लोगों का फ्लेमिंगो और एक विस्तास, तो उन दोनों बुक से मिला करके हम लोगों को जो है वो बीस नंबर का क्वेश्चन पूछेगा। सबसे ज्यादा जो एमसीक्यू होगा वो फ्लेमिंगो से रहेगा। जैसे बीस है तो मान लो कि कम से कम आपका बारह, बारह एमसीक्यू, बारह या तेरह एमसीक्यू जो होगा वो फ्लेमिंगो का होगा, और बाकी सात एमसीक्यू जो होगा वो विस्तास का होगा। क्लियर है? क्योंकि विस्तास में चैप्टर कम है, फ्लेमिंगो में चैप्टर ज्यादा है। इस टाइप का हम लोगों का ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन रहेगा। एडवांस राइटिंग स्किल से सात, पोएम से तीन और बुक से बीस। अब ध्यान से सुनना, अब आखिरकार हम लोग एडवांस राइटिंग स्किल का तैयारी कैसे करेंगे, यानी बेसिकली ये जो यहाँ पे हम लोगों का, ये जो हम लोगों का यहाँ सात नंबर का है, हम लोग इसका तैयारी किस तरीके से करेंगे। सिंपल बात है, एडवांस राइटिंग का तैयारी करने के लिए हम आप लोगों को टॉप पचास, टॉप पचास हम आप लोगों को एडवांस राइटिंग स्किल का क्वेश्चन देंगे। उन क्वेश्चंस को तैयारी कर लेना, वहां से जो है आपका एडवांस राइटिंग स्किल का क्वेश्चन लड़ जाएगा। अगर आप आज ही तैयारी करना चाहते हैं तो नेट पे जाना और नेट पे जाकर के तैयारी करना।
सर्च करना advance writing skill MCQs class twelfth या advance writing skill class twelfth MCQ, आपको बहुत सारा लिंक मिलेगा। उसमें आप लोगों को जो है 50 गो 60 गो एमसीक्यूज मिलेगा, उन्हीं एमसीक्यूज को आप कर लेना अच्छा से, और हो सके तो प्रीवियस ईयर आपके गेस पेपर में जो एडवांस राइटिंग स्किल का क्वेश्चन है उसको कर लेना, हो जाएगा। ठीक, अब ये पोयम का तैयारी किस तरीके से करेंगे, क्योंकि 3 नंबर का क्वेश्चन पोयम से पूछेगा, तो आपको एक बार पोयम को पढ़ लेना है। फ्लेमिंगो में जितना भी पोयम है, जो जो पोयम है जो डिलीट नहीं हुआ इस बार, उन सारे पोयम को पढ़ लेना। और याद रखना कि ये एक पोयम का जैसे कि मान लो कि पार्ट है, ये किस पोयम का हिस्सा है और उसके पोएट या पोएटीज का क्या नाम है, याद रख लेना। यहां से पोयम का तैयारी हो जाएगा। अब बुक का तैयारी किस तरीके से करेंगे, हम सिंपल बता रहे, हम आप लोगों को आज से ही जो है वो एमसीक्यू चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ाने स्टार्ट कर देंगे। इंग्लिश का, इंग्लिश का एमसीक्यू चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ाने स्टार्ट कर देंगे। आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले ना थोड़ा सा टाइम निकाल करके 5 मिनट 10 मिनट स्टोरी देख लेना है। जैसे यूट्यूब पे चले जाना और सर्च करना फ्लेमिंगो का फर्स्ट चैप्टर है ना द लास्ट लेसन, तो सर्च करना द लास्ट लेसन समरी, और 5 मिनट 10 मिनट का जो वीडियो जो हिंदी में एक्सप्लेनेशन वाला होता है उसको पढ़ लेना। अच्छा, एक्सप्लेनेशन वीडियो को देखने से क्या बेनिफिट होगा, उससे देखने से होगा कि आपको वो स्टोरी याद रहेगा। अब उस स्टोरी से रिलेटेड जो भी एमसीक्यूज होगा आपको वो एमसीक्यूज याद रहेगा कि आखिरकार ये स्टोरी में ये पढ़े थे, ये सुने थे, तो इसका जो है स्टोरी का मीनिंग ये है। उससे आपका एमसीक्यू का तैयारी होगा। और आगे जाकर के जब आप सब्जेक्टिव का अपना तैयारी करोगे तो उस सब्जेक्टिव में आपको थ्योरी लिखने में मदद करेगा। बाकी तो हम बता देंगे कौन कौन ऑब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट है, क्या क्या है, क्या क्या नहीं। बस आपको मेरे लिए आज से ही जो है स्टोरी को, आपको समरी को एक बार देख लेना, यूट्यूब में जाना और सर्च करना द लास्ट लेसन हिंदी देख लेना। इसी तरीके से जितना भी स्टोरी है आपका या पोएम है उसका हिंदी एक्सप्लेनेशन देख लेना। एमसीक्यू का तैयारी आज से हम करवाने स्टार्ट कर दे रहे हैं। बाकी सब्जेक्ट आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, तैयारी करवा रहे हैं। आज से इंग्लिश का भी आप लोगों को जो है हम वो तैयारी करवा रहे हैं। बस इतना आपको करना है, ऑब्जेक्टिव का टेंशन खत्म, टाटा बाय बाय। अब बोलोगे कि सर प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर कर ले या आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर कर ले तो क्या लड़ेगा? देखो गारंटी नहीं है कि लड़ेगा। अगर ऐसा रहता कि प्रीवियस ईयर वाला ही लड़ जाता तो हर साल एग्जाम लेने का क्या फायदा है? एग्जाम नहीं लेना है, वही एग्जाम को दे दो दोबारा। ऐसा नहीं है। हाँ, कुछ कुछ क्वेश्चन लड़ सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई प्रीवियस ईयर का 100% क्वेश्चन लड़ जाएगा, नहीं। लेकिन हमको तैयारी तो 100% करना है, तो previous year question paper, previous year model paper करेंगे, लेकिन उससे पहले हमको पूरा समरी याद रखना है ताकि मेरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हो जाए, मॉडल पेपर भी हो जाए, गेस पेपर भी हो जाए, सब एक बार में हमसे बन जाए। इसलिए आपको क्या करना है, स्टोरी का समरी पढ़ लेना है। बाकी हम आज से एमसीक्यूज पढ़ाने स्टार्ट कर देंगे। हो गया, बस 30 नंबर का एमसीक्यू का टेंशन खत्म। अब आते हैं सब्जेक्टिव पे।
चलो अब ध्यान से समझना कि आखिरकार सब्जेक्टिव का एग्जाम पैटर्न किस तरीके से सेट होता है। बहुत स्टूडेंट सब्जेक्टिव को लेकर के बहुत परेशान होते हैं, और जैसे मैंने अभी ईयरली फेजेस में बताया था कि सब्जेक्टिव का तैयारी करना सबसे ईजी है। अब ध्यान से समझना, सब्जेक्टिव में चूंकि पता चल गया है कि क्वेश्चन 50 नंबर का किस तरीके से, मतलब 50 नंबर सब्जेक्टिव पूछेगा। अब हम अपना अनुमान बता रहे हैं कि हमको क्या लगता है कि सब्जेक्टिव पैटर्न किस तरीके से बनेगा। पैटर्न यही रहेगा, भले मार्क्स थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए, लेकिन एग्जाम पैटर्न सेम इसी तरीके से रहेगा। ध्यान से समझना। सबसे पहले सब्जेक्टिव में आपके पास पैसेज पूछेगा आपको। क्या पूछेगा आपको? पैसेज, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, किसी भी स्ट्रीम के हो, पैसेज पूछेगा। और पैसेज में आप लोगों को दो पैसेज देगा। पैसेज में आपको कितना पैसेज देगा भाई? दो पैसेज देगा, ठीक है सर। एक पैसेज एकदम नॉर्मल वाला देगा, एक पैसेज देगा, एक पैराग्राफ देगा, उस पैराग्राफ से रिलेटेड आपको पांच क्वेश्चन पूछेगा। कितना क्वेश्चन पूछेगा? पांच क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन पूछेगा दस नंबर, दो नंबर का, यानी दस नंबर का क्वेश्चन पूछेगा एक पैसेज से, पहला नॉर्मल। दूसरा जो पैसेज रहेगा उसमें उस पैसेज से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं पूछेगा, बल्कि उस पैसेज से आपको बोलेगा कि इस पैसेज का समरी बताओ और नोट्स मेकिंग वाला क्वेश्चन देगा। क्या बनाने बोलेगा भाई? नोट्स मेकिंग बनाने बोलेगा कि इस क्वेश्चन का नोट्स मेकिंग करो और इसके बाद टाइटल, हेडिंग वगैरह लिखो। इसके बाद बोलेगा कि समरी, इस स्टोरी का, इस पैराग्राफ का जो है वो समरी। और हमको लगता है कि अगर मान लो अगर बोर्ड चाहेगा तो ये तो या तो फिर पांच नंबर या आठ नंबर, पांच से आठ नंबर का सेकंड पैराग्राफ आपका रहेगा। फर्स्ट पैराग्राफ दस नंबर का एकदम श्योर है, सेकंड पैराग्राफ जो है वो पांच से दस नंबर का देगा। फर्स्ट पैराग्राफ इजी रहेगा, क्वेश्चन पढ़ना है और उसका आंसर पैराग्राफ के अंदर से ही ढूंढ के देना है। लेकिन जो सेकंड पैराग्राफ रहेगा उसमें आपको ढूंढ के नहीं बनाना है, उसमें आपको हेडिंग, टाइटल, सब टाइटल, यानी बेसिकली जो आपको कीवर्ड्स वगैरह होता है, यानी कि नोट्स मेकिंग और समरी लिखने के लिए बोलेगा। और हम सिखा देंगे कि पैसेज से किस तरीके से ढूंढा जाता है और समरी राइटिंग, नोट्स मेकिंग किस तरीके से होता है, बता देंगे, ठीक है। चलो पैसेज हो जाने के बाद अब जो आप, आपका जो दूसरा यूनिट आएगा वो आएगा एडवांस राइटिंग स्किल। क्या आएगा? एडवांस राइटिंग स्किल। अब यहाँ जो एडवांस राइटिंग स्किल होगा ये एमसीक्यू नहीं होगा, यहाँ जो एडवांस राइटिंग स्किल्स होगा बेसिकली यहाँ पे आप लोगों को बनाने बोलेगा और एक नोटिस आप लोगों को पूछेगा। क्या पूछेगा? एक नोटिस, हंड्रेड परसेंट नोटिस पूछेगा। नोटिस अलग-अलग चीजों के ऊपर हो सकता है, लेकिन नोटिस पूछेगा। नोटिस लिखना सबसे इजी होता है, एकदम छोटा होता है नोटिस, एकदम नोटिस का एक बार अगर आप एक फॉर्मेट याद रख लिए खत्म। नोटिस पूछता है हंड्रेड परसेंट। इसके बाद लेटर टू एडिटर, पिछले कई सालों से जो है लेटर टू एडिटर पूछा जा रहा है, लेटर टू एडिटर ये पूछा जा रहा है और मेरा मानना है कि इस साल फिर लेटर टू एडिटर पूछा जाएगा। लेटर टू एडिटर का भी एक बार अगर आप फॉर्मेट याद रख लिए सब याद रहेगा। नोटिस पूछेगा, लेटर टू एडिटर पूछेगा। इसके बाद आता है रिपोर्ट राइटिंग। क्या आता है भाई? रिपोर्ट। रिपोर्ट लिखने के लिए बोलेगा और हमको लगता है कि और में रहेगा, या तो रिपोर्ट लिखने बोलेगा या शायद हो सकता है और में आपका आर्टिकल्स रहेगा, या तो फिर चारों का चारों नहीं देगा, कोई तीन चीज देगा और एक चीज को और में देगा। और यहां से भी आपका जो है वो क्वेश्चन बनेगा, लगभग 10 से लेकर के 15 नंबर जो है आपका यहां से बनेगा। ठीक है, पैराग्राफ से आपका 15 से लेकर 18 नंबर का क्वेश्चन पैराग्राफ से बनेगा। एडवांस राइटिंग स्किल से आपका 10 से लेकर के 15 नंबर का क्वेश्चन बनेगा। एसेस दो गो रहेगा। एडवांस राइटिंग स्किल में नोटिस लिखने बोलेगा, लेटर टू एडिटर, रिपोर्ट या और करके आर्टिकल, चार में से कोई तीन चीज आपको एग्जाम में मिलता है। हो गया, ठीक है, नोट, स्क्रीनशॉट ले लो और सबको नोट डाउन करना। अब इसके बाद जो भी बच गया, अब चाहे तो आपका वो 25 नंबर का क्वेश्चन बचा या 30 नंबर का क्वेश्चन बचा या 15 नंबर का क्वेश्चन बचा या 20 का, जितना भी नंबर का क्वेश्चन आपका बचा हुआ है वो आपका अब बुक से पूछेगा। किससे पूछेगा भाई? अब बुक से थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछेगा। अब बुक से किस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा? अब थ्योरी टाइप का क्वेश्चन को आप पूछेगा। क्लियर है सर जी? ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर ये थ्योरी का तैयारी किस तरीके से करेंगे, तो सिंपल बात है, हम आपको शुरू में अभी हम आपको क्या समझाए थे, शुरू में हम आपको सबसे पहले समझाएं कि आपको हर स्टोरी का हिंदी समरी को यूट्यूब से देख लेना है। अगर आप समरी सुन लिए हैं, आपको अगर स्टोरी पता है तो वहां से आपका ऑब्जेक्टिव का तैयारी हो जाएगा, और साथ ही साथ जब आप सब्जेक्टिव का थ्योरी याद करोगे तो भी वो आपका तैयारी हो जाएगा। अब आप बोलोगे कि सर एक लेसन में तो इतना ज्यादा थ्योरी है, तैयारी किस तरीके से करें? अगर मान लो हर एक चैप्टर से पांच पांच या छह छह थ्योरी याद करने लगे तो ऐसे में तो सपोज कर लो अगर मेरा दस चैप्टर है तो पचास साठ थ्योरी हो गया, तो फिर बहुत ज्यादा दिक्कत होगा याद करने में। और हाँ होगा क्योंकि समय कम है, तो आपको वैसे नहीं करना है। आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर के मॉडल पेपर, प्रीवियस ईयर के आपका QUESTION BANK, क्वेश्चन पेपर, और इस साल का अगर टाइम मिलता है तो थोड़ा सा QUESTION BANK का आपको थ्योरी देख लेना है। और हम जब इस साल जब मॉडल पेपर आ जाएगा तो हम आप लोगों को टॉप जो है वो थ्योरी दे देंगे, मेरे हिसाब से अपना गेस किया हुआ हम दे देंगे कि ये, ये मेरे तरफ से इंपॉर्टेंट है, तो वो भी आपको एग्जाम में जो है वो हेल्प कर देगा। इस तरीके से आपको थ्योरी का तैयारी करना है। हर एक क्वेश्चन को रट्टा मारने आप लोगों को मत बैठना है, नहीं तो आपको उतना कम समय में इतना ज्यादा चीज जो है वो याद होगा नहीं। बस स्टोरी अच्छा से याद रख लेना और एक दो थ्योरी का जो है हर एक चैप्टर से एक दो थ्योरी करना। और अगर एक दो थ्योरी करना होगा तो जो QUESTION BANK दिया हुआ है वहां से हर सब्जेक्ट में, सॉरी अकाउंट, अ, इंग्लिश में जो भी आप लोगों का चैप्टर है उसमें एमसीक्यू के साथ सब्जेक्टिव भी दिया है, वहां के सब्जेक्टिव को एक दो बार आप रीड कर लेना। अगर ऑन वर्ड, अगर वर्ड टू वर्ड याद नहीं भी होता है तो आप अपने हिसाब से भी उसको एडजस्ट कर सकते हो। ऐसे आपको थ्योरी का तैयारी करना है। मॉडल पेपर आने के बाद टॉप क्वेश्चन आपको हम खुद दे देंगे। ऑब्जेक्टिव का तैयारी हो गया। हाँ, अब आप बोलोगे कि सर वो तो ठीक है, लेकिन ये जो हम लोगों का एडवांस राइटिंग स्किल है, इसका तैयारी किस तरीके से करेंगे, तो हम आप लोगों को जैसे ही ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाएगा, हम आप लोगों को नोटिस लिखने का तरीका और लेटर टू एडिटर लिखने का तरीका ये सब सिखा देंगे। अगर आप तब तक वेट नहीं करना चाहते हो तो कोई बात नहीं, यूट्यूब में सर्च करना नोटिस क्लास ट्वेल्थ, सर्च करना, ढेरों वीडियो मिल जाएगा, वहां से आप देख लेना कि नोटिस किस तरीके से लिखा जाता है। एक दो नोटिस लिखने का प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सब में जो जो टॉपिक का नोटिस है उसको लिख लेना, प्रैक्टिस। सेम ऐसे ही letter to editor class twelfth search करना और उसके बाद आप लेटर टू एडिटर लिखना सीख जाना। अगर थोड़ा वेट कर सकते हैं तो एमसीक्यू खत्म होने के बाद हम इसको खुद करवा देंगे, वेट नहीं कर सकते हैं तो नेट में सर्च करके लिख लेना, आ जाएगा समझ में। कोई दिक्कत होगा तो कमेंट करो, बोलना कि सर बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है, बता दो, आप बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ सर जी, चलो स्टोरी का तैयारी के लिए समझा दिए, समरी देखना, ठीक है। इसके अलावे सर जी और हम लोगों को क्या करना चाहिए? अगर आप इतना कर दिए ना तो टेंशन खत्म। लेकिन मन में फिर भी सवाल आएगा कि सर आखिरकार हम लोग जो पढ़े हैं वो एग्जाम में लड़ेगा या नहीं लड़ेगा, कुछ और भी बता दो टिप्स, हमको इसके अलावे और क्या देखना है। हाँ, इसके अलावे अगर आप चाहें, देखना चाहें तो हम आपको कुछ कुछ और चीज जो है वो सजेस्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहें ना तो जो मॉडल पेपर इस साल आएगा भाई उसको तो एकदम अच्छे से करना, उसको मत छोड़ना, एक एक सेट का ही मॉडल पेपर आएगा, करना। इसके बाद टाइम निकाल करके भाई साहब PYQs, हम जबकि PYQs करवा दिए हैं, इसको कर लेना। इसके बाद प्रीवियस ईयर्स के मॉडल पेपर्स जरूर कर लेना अगर टाइम मिलता है तो, ठीक है। हाँ, और सबसे अच्छा अगर नहीं मिल रहा है ये सब और थोड़ा अच्छा से तैयारी करना है कि सर एकदम और अच्छा से तैयारी करे, देन आई विल से कि QUESTION BANK को भी थोड़ा सा देख लेना। और QUESTION BANK अगर आपको स्टोरी पता रहेगा ना तो सब चीज समझ में आ जाएगा, QUESTION BANK को थोड़ा सा आप देख लोगे, क्लियर। और इसके बाद सारा चीज का हम ऑलरेडी आप लोगों को वीडियोज में बताए हैं, वीडियो बना रहे हैं, वीडियो बनाते रहेंगे, मेरे साथ जुड़े रहना। कोई भी दिक्कत डाउट परेशानी है हमको कमेंट करके जरूर पूछना कि सर हेल्प कर दो, ये चीज बता दो, हम आपके लिए हमेशा हैं, एग्जाम तक हैं, एग्जाम के बाद भी हैं, बस आप लोग पढ़ो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपना ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव का तैयारी करना है। आज से ही हम ऑब्जेक्टिव का वीडियोस आप लोगों के लिए बनाते रहेंगे। 15 दिन के अंदर अंदर ऑब्जेक्टिव खत्म, इसके तुरंत बाद subjective, advance writing skill, notice, report, article, letter, ये सब हम आप लोगों को बता देंगे। मॉडल पेपर आने के बाद टॉप इंग्लिश का क्वेश्चंस भी हम आप लोगों को बता देंगे। और आई होप अगर आप इन सभी चीजों को फॉलो करते हो और इस तरीके से पढ़ते हो तो आप इंग्लिश में अच्छे तरीके से तैयारी कर लोगे, कोई भी दिक्कत डाउट परेशानी नहीं होगा। आया समझ में? वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। कुछ ऐसा चीज था जो मान लो मुझे बताना था, हम भूल गए, या आपके सवालों का जवाब आपको नहीं मिल पाया, आप क्लियर नहीं हो पाए हैं, तो कमेंट करके मुझे बताना, मैं आप लोग को सवाल का जवाब जरूर दूंगा। मेरा फोन नंबर चाहिए तो भी कमेंट करके बताना, मैं अपना कॉन्टेक्ट नंबर आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है। चलो जी, बाय, टेक केयर।